पूजा करते समय रोना क्यों आता है आये जानते हैं इस वीडियो में तो दोस्तों अगर पूजा करते समय आपकी आखों में आशु आते हैं तो इसका मतलब है यह आपकी प्रार्थना इस्वर तक पहुँच रही है और वो आपको कोई संकेत देना चाह रहे हैं पूजा के समय यदि भगवान के लिए रोना आए यानि भगवान की भक्ती और प्रेम के लिए रोना आए तो यह बहुत शुब होता है पूजा के समय आशु आना इस बात का संकेत है कि आपका मन शुद्ध है और आप पूरे अंतर मन से भगवान का ध्यान कर रहे हैं इससे आपका सीधा संपर्ग इस वर से हो रहा है पुजा के समय आँखों से निकले आशू इस बात का भी संकेद देते हैं कि आपकी पुजा शफल हो गई है इसके अलावा इसका एक अर्थ ये भी है कि भगवान आपको संकेद दे रहे हैं कि आपकी परिशानिया खत्म होने वाली है लेकिन यदि आपको संसार के चिंता के कारण रोना आए तो इसका कोई भी मतलब नहीं है और यदि रोते समय आपको ऐसा लगे कि कब पुजा समाप्त हो और मैं यहां से उठ जाऊं तो इसका मतलब है कि आपके अंदर कोई नेगेटिव इनरजी है जो भगवान का सामना करके पेचेन हो रहा है आज के वीडियो में इतना ही इसी तरह की और भी जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल कॉल से क्लिक कर ले धन्यवाद जे माता दी